नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल सिंपल लिविंग में। दोस्तों, आप लोग कहते हैं कि मॉस रोज़ में फ्लावरिंग नहीं हो रही है और मैं मैं क्या करूँ? तो देखिए, कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ दो काम करने हैं। आपको अपने मॉस रोज़ को या पर्सलेन को या फिर portulaca को, इनको सिर्फ आप जितनी ज़्यादा आप सनलाइट में आप इसको रख सकते हैं, डायरेक्ट सनलाइट में, आप बस उतनी सनलाइट इसको दीजिए इसमें। और जब दूसरी चीज़ ये करिए कि जब तक इसका पानी, मिट्टी एकदम सूख नहीं जाए, ड्राई नहीं हो जाए, तब तक आप इसमें वाटरिंग नहीं करिए। केवल ये दो काम आप करिए, आप देखिएगा बहुत फ्लावरिंग होगी। अभी मैं आपको सिर्फ ये जो आ, इसी मंथ में मैंने इसकी कटिंग सारी लगाई थी, ये वेस्ट बॉटल में लगाई थी और आ, कुछ कुछ पॉट्स में सब में कटिंग्स लगाई थी। बहुत सारी कटिंग्स प्लांट्स जो मेरे मॉस रोज़ के हैं वो पुराने हैं। ये कटिंग का वीडियो भी मैंने बनाया था, तो इसमें मैं आपको बस दिखा रही हूँ, आज थोड़ा सा अपडेट भी दे दे रही हूँ कि इस सब में फ्लावरिंग शुरू हुई है। अभी दोस्तों ये सिर्फ स्टार्टिंग है, अभी ये सारे इतने फ्लावर्स हो जाएंगे, इतने फूल हो जाएंगे कि आ, मतलब पत्तियां कम दिखेंगी और फूल ही फूल दिखेंगे, इस तरीके से होंगे ये। इसमें और कुछ नहीं करना होता है, इसमें कोई डेड हेडिंग नहीं करनी होती है, डेड हेडिंग हम इसमें कर ही नहीं सकते। इतने फ्लावरिंग, इतने ज़्यादा फूल होते हैं इसमें, ये वीड की तरीके से बिल्कुल फैलने लगता है। बस आप पानी जब तक मिट्टी ना सूखे। आप देखिए दोस्तों, मेरे यहाँ क्या था, परसों जब मैंने आपको दिखाया था, आ, पूरा आंधी पानी, खूब तूफान आया हुआ था यहाँ पे, तो उस परसों के शाम में जो बारिश हुई है तब इसका पानी इसमें पड़ा है। उसके बाद से परसों के बाद से मैंने कल पूरे दिन इसमें पानी नहीं दिया है, ठीक है, कल नहीं दिया है। और आज अभी भी जैसे कि इस समय दोपहर का टाइम है, अब मैं शाम को इसमें देखूंगी, शाम को ही इसमें पानी दूंगी। अभी दोपहर में तो नहीं दे सकते, शाम में इसमें पानी दूंगी। तो आप एक दिन छोड़ के भी अगर इसमें पानी दोगे ना तो भी कोई बात नहीं है, ये ड्रॉ टॉलरेंट होता है। तो इसमें आप जब बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। और धूप में ही रखिए, शेड में रखेंगे तो इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। तो हाँ, मुझे लगा कि आप लोगों को बता भी दूं। और फर्टिलाइज़र इसमें ऐसी कोई इतनी आवश्यकता नहीं होती है। मैंने जब से इसमें कटिंग्स लगाई हुई हैं, मैंने कोई फर्टिलाइज़र नहीं दिया है। जो भी मैं सब्जियों के छिलकों का या फिर और कोई भी एंजाइम या सीवीड एक्सट्रैक्ट एंजाइम जाइम जो है वो सारी चीज़ें देती हूँ, तो मैं इसमें नहीं देती हूँ, मैं और सारे प्लांट्स में देती हूँ, इसमें नहीं देती हूँ। तो बस आप ये दो चीज़ का ध्यान रखिए। और चलिए चलते चलते मैं आपको मेरे थोड़े से गजानिया खेल रहा है वो भी दिखा दूँ। और अभी तक मैंने ये सारा सेट किया नहीं है, धीरे धीरे करूँगी। ये देखिए, ये उस दिन सब ये गिरा पड़ा ना, तो उसमें स्टेम भी एक टूट गई थी गुलाब की, ये तो देसी वाले गुलाब की टूट गई थी, तो हालांकि ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ था।
और अपराजिता भी खूब खिल रहा है। एक्चुअली मैं अभी इसलिए भी नहीं ज़्यादा लगा पाई ना कोई चीज़ ग्रीन नेट ठीक से फिर से, क्योंकि थोड़ा सा हमारे यहाँ आज भी क्लाउडी वेदर हो रहा है। तो देख रहे हैं ना बार बार जैसे धूप आ रही है, जा रही है, बादल जैसे हो रहे हैं। तो इसलिए इतनी तेज़ धूप नहीं है कि मेरे प्लांट एकदम बर्न हो जाए। चलिए दोस्तों, बाय, thank you.